भले पंचायत चुनाव में अभी कुछ और महीनों की देरी हो गई है, लेकिन पंचायतों में प्रतिनिधियों को लेकर सुगबुगाहट तेज है। पंचायतों में अपनी दावेदारी पहले से पेश की जा रही है। पोड़ैयाहाट पश्चिमी पंचायत से समाज सेवी राघवेंद्र सिंह को ग्रामीणों ने अपना सहयोग देने का बीड़ा उठा लिया है। समाज सेवी राघवेंद्र सिंह ने आज हमारे संवाददाता आशुतोष आनंद से खास बातचीत की। देखिए दुधवारी मैदान से आशुतोष आनंद के साथ राघवेंद्र सिंह की खास बातचीत।
हम लोगों के बीच में सतबंधा और सफाराम के बीच टूर्नामेंट का शुभारंभ हुआ है। इन्होंने जो ये दुधियावाड़ी की इस कमेटी का जितने भी मेंबर हैं, मैं आप लोगों को धन्यवाद देना चाहता हूँ।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Express News. मैं आपके साथ आशुतोष आनंद। इस वक्त हम मौजूद हैं दुधियाबारी मैदान में और हमारे पीछे आप नज़र डालेंगे तो यहाँ शानदार फुटबॉल का टूर्नामेंट हो रहा है। हमारे साथ है समाज सेवी और नए नए राजनीति में उतरे राघवेंद्र सिंह जी। राघवेंद्र सिंह जी, आपका सबसे पहले हमारे चैनल में स्वागत है।
नमस्कार।
आ, सबसे पहले हम खेल की बात करेंगे कि आप हमेशा से जब राजनीति में नहीं थे पहले भी आप खेल को सपोर्ट करते रहे हैं, ऐसे कार्यक्रम का उद्घाटन करते रहे हैं, और अब में क्या फ़र्क हुआ है?
देखिए, मैं समाज के प्रति पहले से भी इस क्षेत्र में सबों का सेवा किया और मैं आज भी कर रहा हूँ। मुझे राजनीतिक में आने का इच्छा नहीं था, लेकिन इस क्षेत्र के लोगों ने मुझे अपना विश्वास के साथ लोगों ने कहा कि आप पोड़ैयाहाट पश्चिमी जिला परिषद क्षेत्र का उम्मीदवार बनिए, हम लोग इस क्षेत्र के लोग भरपूर आपको सहयोग करेंगे। मैं उस विश्वास और आस्था के साथ मैंने क्षेत्र के लोगों से रुझान लिया तो मुझे सचमुच में यह विश्वास हुआ कि लोग मेरे प्रति झुकाव है, मुझे लोग चाह रहे हैं। मैं इसीलिए राजनीतिक में अपना पैर आगे बढ़ाया हूँ और मैं समाज का सेवा कर रहा हूँ।
खेल को लेकर आप क्या सोचते हैं? जिस तरीके से हमारा संथाल का ये क्षेत्र है, संथाल परगना हमारा क्षेत्र है, फुटबॉल को लेकर यहाँ पर बहुत ज़्यादा लोग झुकाव रखते हैं, फुटबॉल कुछ खास इस क्षेत्र में नहीं कर पा रहा है।
देखिए, आदिवासी बाहुबल क्षेत्र है और यहाँ पे लोगों ने फुटबॉल का टूर्नामेंट का आयोजन बराबर इस क्षेत्र में होते ही रहता है और मुझे अक्सर मैं पिछले कई साल भी मुझे भलुआ में टूर्नामेंट का उद्घाटन करने का मौका मिला था, सतबंधा में भी मुझे मिला था। तो खेल को हम प्राथमिकता देते हैं कि इस खेल में रुचि इस क्षेत्र के लोग रखते हैं। मैं उसमें सहयोग अपने से वहाँ पे लोग पहुँचने का भी मैं प्रदान करता हूँ और मनोबल भी मैं युवाओं को खेल में बढ़ाने का प्रयास करता हूँ।
अगर आप जीत जाते हैं तो युवाओं के लिए ऐसा क्या कर जाएंगे इस क्षेत्र के लिए? आप चाहे कि कुछ भी हो, या फुटबॉल हो, क्रिकेट हो, युवाओं के लिए क्या विशेष खास रहेगा?
देखिए, सबसे पहले तो चुनाव हो, उसके बाद जीत मेरी होगी। मैं पहले से भी मैं यहाँ के युवाओं को साथ हूँ, खेल में रुचि है मेरा और रहेगा युवाओं के साथ। ये मेरा पहला उद्देश्य है। युवा ही आज देश का शक्ति है। युवा देश को आगे बढ़ाने में अपना बलिदान भी दिए, इसीलिए मैं युवाओं के साथ हूँ और खेल के साथ हूँ।
समाज से भी पहले थे, अब राजनीति में उतरे हैं। राजनीतिक सफ़र कैसा चल रहा है, कैसे जनसंपर्क आपका चल रहा है?
ठीक है, क्षेत्र का लोगों ने काफ़ी उल्लास के साथ लोगों में ये इच्छा जताई है कि आप मैदान में जो आए हैं, आपको हम लोग पूर्ण बहुमत से इस क्षेत्र का लोगों ने आपको विश्वास के साथ विजय घोषित करेंगे आपका।
तो ये थे हमारे साथ राघवेंद्र सिंह जी और बता दें कि पहले एक समाज सेवी और फिर राजनेता में उतरे और फिलहाल जो है जनसंपर्क में जुड़े हैं और यही इनकी कोशिश है कि आम जनता का दिल कैसे जीतें, कैसे उनके मन में उतरें और चुनाव हमारे पक्ष में हो। तो बने रहे हमारे साथ ऐसे ही तमाम खबरों के लिए और देखते रहें Express News.